हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे YouTube channel agriculture ATM पर एक बार फिर से स्वागत है। हमने इससे पिछली क्लास में उद्यान विज्ञान की परिभाषा, उसके अर्थ और उसकी शाखाओं के बारे में अध्ययन किया था। अब जो हम पढ़ने लग रहे हैं वो है फलों का वर्गीकरण। फलों का वर्गीकरण कितने आधार पर है उन सभी को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, जो क्या है एग्ज़ाम के लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा। तो फलों का जो वर्गीकरण है वो कई आधारों पर विभाजित किया गया है। फलों का वर्गीकरण, फलों का वर्गीकरण, Classification, Classification of fruit, फलों का वर्गीकरण। फलों के वर्गीकरण को कई आधारों पर विभाजित किया गया है। सबसे जो पहला जो आधार है वो है जलवायु की आवश्यकता के आधार पर फलों का वर्गीकरण। तो जलवायु की आवश्यकता के आधार पर फलों के वर्गीकरण को तीन भागों में विभाजित किया गया है। जलवायु की आवश्यकता के आधार पर वर्गीकरण, जलवायु की आवश्यकता आवश्यकता के आधार पर फलों का वर्गीकरण, जलवायु की आवश्यकता के आधार पर फलों का वर्गीकरण यानी कि classification, classification based based on climate requirement, climate requirement, climate requirement. फलों की जलवायु की आवश्यकता के आधार पर फलों को तीन भागों में विभाजित किया गया है या तीन भागों में बांटा गया है। सबसे जो पहला जो टाइप है वो है temperate fruit, temperate fruit, temperate fruit शीतोष्ण कटिबंधीय फल, शीतोष्ण कटिबंधीय, शीतोष्ण कटिबंधीय फल। शीतोष्ण कटिबंधीय फलों से तात्पर्य ऐसे फल वृक्ष जो ठंडे प्रदेशों में उगाए जाते हैं। इनके लिए जो जलवायु होती है वो वो ठंडी एवं ठंडी एवं आर्द्र जलवायु की आवश्यकता पड़ती है। ऐसे फलों के लिए क्या है, वृद्धि एवं विकास के लिए ठंडी एवं आर्द्र जलवायु की आवश्यकता पड़ती है। ये ठंडी और आर्द्र जलवायु अक्टूबर से लेके जनवरी के बीच ठंडी एवं आर्द्र जलवायु इन फलों के लिए पर्याप्त होती है। तो इस वर्ग में जो फल आते हैं वो हैं apple, apple, apricot, apricot, almond, almond, pear, pear, peach, plum. Apple, apricot, pear, peach, plum और strawberry, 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 raspberry, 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 cherry, raspberry, strawberry, raspberry, cherry और chestnut, chestnut, walnut, sorry chestnut, walnut, chestnut, walnut, peaconout, peaconout. इस वर्ग में इन फलों को शामिल किया गया है। एप्पल यानी कि सेब, एप्रीकोट, आलमंड, बादाम, पियर, नाशपाती, पीच, आड़ू, प्लम, स्ट्रॉबेरी, रेस्पबेरी यानी रसभरी, चेरी और कैसुन सॉरी चेस्टनट, वालनट, अखरोट, पीकोनट। इनको याद करने की एक शॉर्ट ट्रिक है जिससे आप इन फलों को आसानी से याद कर सकते हैं। वो ट्रिक है, वो ट्रिक है Alpana, Alpana, Alpana loves, Alpana loves very, very and berry and nuts fruit, nuts fruit, nuts fruits. क्या है? Alpana loves berry and nuts fruit. इसका जो मीनिंग है, हिंदी में जो मीनिंग है, अल्पना को बेरी और नट्स फल बहुत पसंद है। हमें केवल इसकी मीनिंग से नहीं लेना, मतलब हमें केवल इसकी इंग्लिश जो शब्द है उसी से मतलब लेना है। तो जो अल्पना का अर्थ है, अल्पना में ए अल्पना, अल्पना, अल्पना से एप्पल, एप्रिकोट और आलमंड, ये तीनों क्या है अल्पना के अंतर्गत, इसको क्या है हमने शॉर्ट ट्रिक के रूप में अपना लिया है। फिर इसके बाद लव्स, लव्स का जो हिंदी मीनिंग होता है वो होता है प्यार। प्यार के अंतर्गत हम तीन फलों के रखेंगे, जितने भी क्या है ट्रिक में प्यार शब्द आएगा वहाँ पर हम तीन फलों के रखेंगे, यहाँ पर हम चार फलों को रखते हैं। प्यार के अंतर्गत यानी लव्स, लव्स, लव्स को हिंदी में प्यार बोला जाता है। प्यार के अंतर्गत तीन शब्दों को पियर, पीच, प्लम और यहाँ पर एक और शब्द लिखना परसीमोन, परसीमोन, परसीमोन भी क्या है इस फलों के अंतर्गत आता है। क्या हो गया अल्पना लव्स बेरी। बेरी जिन शब्द के या जिन फलों के पीछे बेरी लगा होता है उन्हें इनमें से सिर्फ तीन फल हैं जो बेरी लगा हुआ है जिनके पास, तो स्ट्रॉबेरी, बेरी के अंतर्गत जो फल हैं वो है स्ट्रॉबेरी, रेस्पबेरी और चेरी। क्या है इन तीन फलों को क्या है बेरी के अंतर्गत रखा गया है। या फिर एंड नट्स, नट्स में जो जो क्या है यहाँ पर हमने लिए हैं नट्स के अंतर्गत है, नट्स में है पहला चेस्टनट, फिर बालनट और फिर पीकोनट। जलवायु की आवश्यकता के आधार पर जो दूसरा टाइप है वो है सब ट्रॉपिकल फ्रूट्स, यानी कि उपोष्ण, उपोष्ण कटिबंधीय फल, उपोष्ण कटिबंधीय, उपोष्ण कटिबंधीय फल, यानी कि सब ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल फ्रूट, उपोष्ण कटिबंधीय फल। ऐसे फल वृक्ष जो या जिनकी वृद्धि एवं विकास के लिए गर्म और शुष्क जलवायु की आवश्यकता होती है उन्हें हम क्या सब ट्रॉपिकल फ्रूट के अंतर्गत रखते हैं। इनके लिए क्या कौन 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 सी जलवायु की आवश्यकता होती है? इनके लिए hot and dry, hot and dry जलवायु की आवश्यकता होती है। जो हॉट और जो ड्राई जलवायु होती है वह फरवरी से लेके जून, फरवरी से लेके जून के मध्य क्या है हॉट और ड्राई climate होती है, जो फलों के लिए क्या है उनकी वृद्धि और विकास के लिए अच्छी होती है। तो इस वर्ग में जो फल रखे गए हैं वो हैं, इस वर्ग में सबसे जो पहला जो फल रखा गया है वह पोमग्रेनेट, पोमग्रेनेट, पोमग्रेनेट।
लीची लीची, लोकाट लो लोकाट, फालसा फालसा, grapes grapes grapes, guava grapes, guava और strawberry, sorry sweet orange sweet orange sweet orange, एक avocado, sorry avocado avocado, आंवला आंवला, date palm date palm date palm और mandarin mandarin mandarin, fig fig, jamun jamun, bell और बेर। क्या है इस वर्ग के अंतर्गत हमने पोमग्रेनेट, लीची, लोकाट, फालसा, grapes, guava, sweet orange, avocado, आंवला, डेट पाम, मैंडारिन, फिग, जामुन, बेल और बेर को क्या है उपोष्णकटिबंधीय फलों के अंतर्गत रखा जाता है, जिनकी वृद्धि एवं विकास के लिए हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट की आवश्यकता होती है, यानी कि गर्म और शुष्क जलवायु की आवश्यकता पड़ती है। जो गर्म और जो शुष्क जलवायु होती है वह फरवरी से जून के मध्य बहुत ही अच्छी होती है। इन फलों को याद करने के लिए जो ट्रिक है वो है पॉलीलो पॉली सॉरी यहाँ लिखे दे रहा है ट्रिक है जो पॉलीलोफेगस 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 अकादमी अकादमी पॉलीलोफेगस अकादमी ऑफ जाबेर या जेबर जेबेर। इसका जो हिंदी मीनिंग होता है वो होता है अस्पष्ट ध्वनि युक्त अकादमी। हमें केवल इसके इंग्लिश शब्द से ही मतलब है, जो क्या है इसकी ट्रिक को पूरा करता है या इनको शॉर्ट फॉर्म में याद करने के लिए बहुत ही अच्छा तरीका है। सबसे पहले है पॉलीलोफेगस, तो यहाँ पर पी ओ पी ओ से हो गया pomegranate, L I poly, L I से हो गया लीची, फिर एल ओ पॉलीलो, पॉलीलो एल ओ से हो गया लोकाट, पॉलीलोफेगस, फेगस P H A, P H A, P H A से हो गया फालसा, पॉलीलोफेगस, जी से हो गया ग्रेप्स, जी से हो गया ग्रेप्स और गुआवा, ओ यू एस, ओ यू एस, सॉरी यहाँ नहीं, पॉलीलोफेगस जी से हमने यहाँ ग्रेप्स और गुआवा, जी फॉर ग्रेप्स और गुआवा, और O U S, O U S, O U S, इस एस को क्या है यहाँ पर शामिल किया जाएगा, जिससे ये हो जाएगा स्वीट ऑरेंज। यहाँ पर ओ और यू को क्या है इंक्लूड नहीं करेंगे इसमें, ओ यू को क्या है इंक्लूड नहीं करेंगे। फिर पॉलीलोफेगस अकादमी, ए फोर हो गया एवोकाडो और आंवला, इसमें हम दो फलों को लेंगे एवोकाडो और आंवला। फिर K A, sorry K A four करौंदा, यहाँ करौंदा आना था, करौंदा अकादमी डी ई, डी से हम लेंगे यहाँ डेट पाम अकादमी और एम आई, एम आई से हम एम फोर लेंगे मैंडारिन, यानी कि पॉलीलोफेगस, पॉलीलोफेगस अकादमी, अकादमी ऑफ, ऑफ, ऑफ यहाँ पर एफ फोर क्या हो गया फिग ऑफ जैबेर, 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 बी फोर हो गया बेल और जे फोर हो गया जामुन और वेर फोर बेर। यानी कि जो हमारी ट्रैक है इस ट्रैक से हम इन फलों को आसानी से याद कर सकते हैं। जैसे हमने बताया पॉलीलोफेगस अकादमी ऑफ जैबेर, जिसका हिंदी मीनिंग होता है अस्पष्ट ध्वनि युक्त अकादमी। हमें केवल इसके इंग्लिश वर्ड से मतलब है, ना कि इसके हिंदी शब्द से या हिंदी मीनिंग से। तो इसका जो ट्रिक है वो बहुत ही सरल और सिंपल है, जो आपके फलों को याद करने में बहुत ही मददगार रहेगा। अब जो इसका तीसरा टाइप है वो है tropical fruits. Tropical fruits, tropical fruits यानी कि उष्णकटिबंधीय फल, उष्ण कटिबंधीय फल, उष्णकटिबंधीय फल। ऐसे फल वृक्ष जिनकी वृद्धि एवं विकास के लिए गर्म और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है, उन्हें ट्रॉपिकल फ्रूट्स के अंतर्गत रखा गया है। इनके लिए जो उपयुक्त समय होता है वो होता है मिड जून से लेकर सितंबर के मध्य तक। कौन सी कौन सी जलवायु की आवश्यकता होती है? इन्हें हॉट एंड ह्यूमिड जलवायु की आवश्यकता होती है। हॉट एंड ह्यूमिड यानी कि गर्म और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है। जो इनके लिए जो उपयुक्त समय है वो है मिड जून, मिड जून से लेकर सितंबर, सितंबर यानी कि मध्य जून से सितंबर का जो समय होता है, जो ट्रॉपिकल फ्रूट्स के लिए बहुत ही अच्छा और उनकी वृद्धि एवं विकास के लिए अच्छा रहता है। इस वर्ग के अंतर्गत जो फल रखे गए हैं वो हैं coffee, coconut, coffee, coconut, rubber, sorry rubber, mango, jackfruit, cashew nut, cashew nut, custard apple, sorry custard apple, custard apple, banana, banana, sapota, sapota, pineapple, pineapple, papaya, papaya. यानी इस वर्ग के अंतर्गत, यानी इस ट्रॉपिकल फ्रूट्स के अंतर्गत जो फल रखे गए हैं वो है coffee, coconut, rubber, mango, jackfruit, cashew nut, custard apple, banana, sapota, pineapple और पपाया। इनको याद करने का एक शॉर्ट ट्रिक है, जो अभी-अभी जो कोरोना काल चल रहा था उसके बेस पर एक ट्रिक बनाया है, उसके आधार पर आप इन्हें आसानी से याद कर सकते हैं। वो है कोरोना, को से हो गया कॉफ़ी और कोकोनट, रो से हो गया रबर, कोरोना, ना को यहाँ शामिल नहीं करेंगे तो को फिर हो गया कोकोनट और कॉफ़ी, और रो फिर हो गया रबर, और कोरोना ने मानव, कोरोना ने मानव, मानव फिर हो गया मैंगो, मानव जीवन, जीवन, जीवन फिर हो गया जैक फ्रूट, मानव फिर हो गया मैंगो, मानव जीवन कैसो, कैसो यानी कि कैसु, कैसुनट, कैसो, कष्टमय, कष्टमय, कष्टमय कर दियो रे, कष्टमय कर दियो रे, यानी कि कष्टमय से हो गया कस्टर्ड एप्पल, को से हो गया कॉफ़ी, रो से हो गया सॉरी को से हो गया कॉफ़ी और कोकोनट, रो से हो गया रबर, ना और ने को नहीं शामिल किया है, और मानव फूल हो गया मैंगो, और जीवन से हो गया जैक फ्रूट, और कैसू से हो गया कैसू नट, और कस्टमय से हो गया कस्टर्ड एप्पल, कस्टमय कर दियो रे, बनाया, बनाया हुआ बनाया हुआ, बनाया से हो गया बनाना, यानी बनाया हुआ सपना, सपना, सपना से हो गया सेपोटा, बनाया हुआ सपना, पानी पानी पानी, एक फोर पानी का मीनिंग हो गया पाइनएप्पल और दूसरे का पानी का मीनिंग हो गया क्या पपाया। पानी पानी कर दियो रे, कर दियो रे, यानी जो इसकी जो ट्रिक है वो है कोरोना ने मानव जीवन कैसो कष्ट में कर दियो रे, बनाया हुआ सपना पानी पानी कर दियो रे। इस बेस पर हम इन फलों को आसानी से याद कर सकते हैं और बहुत ही ये सरल ट्रिक है। इनको हिंदी में कॉफ़ी को कॉफ़ी कहा जाता है, कोकोनट और रबर, रबर रबर है, मैंगो को आम, जैक फ्रूट यानी कि कटहल, कैशूनट यानी कि काजू और कस्टर्ड एप्पल और बनाना यानी कि केला, सेपोटा सेपोटा, पाइनएप्पल, अनानास और पपाया को पपीता बोला जाता है। हमने फलों के वर्गीकरण में पहला टाइप पढ़ लिया है जो था जलवायु की आवश्यकता के आधार पर फलों का वर्गीकरण, जिसमें हमने तीन टाइप से फलों को वर्गीकृत किया था। पहला टाइप था टेम्परेट फ्रूट, जो सेकंड टाइप था वो था सब ट्रॉपिकल फ्रूट और जो थर्ड टाइप था वो था ट्रॉपिकल फ्रूट। हमने सभी के एग्जाम्पल और उनको ट्रैक बेस समझ लिया है। अब जो सेकंड जो क्लासिफिकेशन है वो है अम्लता की उपस्थिति के आधार पर फलों का वर्गीकरण। जो सेकंड जो क्लासिफिकेशन है वो है अम्लता, अम्लता के आधार पर, के आधार पर फलों का वर्गीकरण। अम्लता के आधार पर फलों का वर्गीकरण, classification based on, classification based on, classification based on present in, present in acidity. क्या है? अम्लता के आधार पर फलों का वर्गीकरण। अम्लता के आधार पर भी फलों को तीन वर्गों में विभाजित किया गया है। जो फर्स्ट टाइप है अम्लता के आधार पर, पहला जो टाइप है वो है साइट्रिक एसिड। कौन सा है? Citric acid, citric acid, citric अम्ल।
साइट्रिक एसिड। ऐसे फल जिनमें साइट्रिक अम्ल उपस्थित होता है या उसकी मात्रा उपस्थित होती है, उन्हें क्या है, इस वर्ग के अंतर्गत रखा गया है या साइट्रिक अम्ल के अंतर्गत जो फल रखे गए हैं वो है citrus species, citrus species, citrus species यानी नींबू वर्गीय फल, बेर, बेर और फिर गुआवा, गुआवा और फिर आंवला, आंवला स्पीसीज यानी कि नींबू वर्गीय फल, नींबू वर्गीय फल, नींबू वर्गीय फल। बेर को बेर बोला जाता है, बेर, गुआवा यानी अमरूद और आंवला, आंवला। इन्हें याद करने के लिए क्या है, ये तो थोड़े ही एग्जाम्पल हैं, इन्हें तो हम आसानी से याद कर सकते हैं, इन्हें कोई ट्रिक की आवश्यकता नहीं है, तो हम इन्हें बिना ट्रिक के ही याद कर सकते हैं। चार ही एग्जाम्पल हैं साइट्रस स्पीसीज, जितने भी साइट्रस स्पीसीज में जो भी क्या है उसके फल आते हैं वो इसी साइट्रिक अम्ल के अंतर्गत आ जाएंगे। फिर है बेर, फिर गुआवा और आंवला, इन्हीं चार फलों को हम याद कर सकते हैं। अब जो दूसरा टाइप है वो है malic acid, malic acid, malic अम्ल, मैलिक एसिड। ऐसे फल जिनमें मैलिक अम्ल उपस्थित होता है, जैसे एप्पल यानी कि सेब, एप्पल, बनाना यानी कि केला, एप्पल बनाना केला, एप्पल बनाना और चेरी। मैलिक अम्ल के अंतर्गत एप्पल, बनाना और चेरी को रखा गया है। और फिर थर्ड है वो है तीसरा जो है tartaric acid, tartaric acid, tartaric acid यानी अम्ल, tartaric acid, tartaric acid, tartaric acid. ऐसे फल जिनमें टार्टेरिक अम्ल उपस्थित होता है उन्हें टार्टेरिक अम्ल के अंतर्गत रखा गया है, जैसे इमली, इमली यानी कि टेमारिंड, टेमारिंड। इमली के बाद अंगूर, अंगूर ग्रेप्स। क्या है, अंगूर को भी क्या है टार्टरिक अम्ल के अंतर्गत रखा गया है। हमने फलों का जो दूसरा वर्गीकरण है वो है अम्लता के आधार पर फलों का वर्गीकरण। पहला था जलवायु की आवश्यकता के आधार पर फलों का वर्गीकरण, अब है अम्लता की उपस्थिति के आधार पर फलों का वर्गीकरण। को हमने तीन टाइप से वर्गीकृत किया है। पहला जो टाइप है वो है साइट्रिक एसिड। इस वर्ग के अंतर्गत सिट्रिक स्पीसीज, बेर, गुआवा और आंवला को रखा गया है। और जो सेकंड है वो है मैलिक एसिड। मैलिक अम्ल के अंतर्गत हमने एप्पल, बनाना और चेरी के एग्जाम्पल जो हैं वो हैं। फिर है थर्ड जो है वो है टार्टरिक अम्ल या टार्टरिक एसिड। इसके अंतर्गत दो फल आते हैं, इमली और अंगूर। फलों का जो तीसरा Classification है, तीसरा टाइप, वो है फलों के पकने की अवधि के आधार पर वर्गीकरण। फलों के पकने की अवधि के आधार पर वर्गीकरण, के आधार पर वर्गीकरण, Classification based on, classification based on ripening, ripening क्या है, फलों के पकने की अवधि के आधार पर फलों का वर्गीकरण। फलों की पकने की अवधि के आधार पर फलों को दो भागों में वर्गीकृत किया गया है। पहला जो भाग है, पहला जो टाइप है इसमें वो है <clears throat> climacteric fruit, climacteric fruit, climacteric fruit, fruit यानी कि जलवायुवीय फल, जलवायुवीय फल, जलवायुवीय फल। ऐसे फल वृक्ष जो तोड़ने, जो विकसित अवस्था पर तोड़ने पर स्वतः ही पक जाते हैं, यानी कि ऐसे फलों को हम तोड़ के रख लेते हैं और कुछ समय बाद या कुछ दिनों बाद ये स्वतः ही पक जाते हैं, तो ऐसे फल वृक्षों को क्या है, क्लाइमेट फ्रूट कहा जाता है या क्लाइमेक्ट्रिक फ्रूट कहा जाता है। इस वर्ग में जो फल हैं वो हैं jackfruit, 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 apple, Apple <clears throat> apricot, apple apricot, apple apricot, guava, guava, grape sorry guava, mango, mango, fig sorry fig, sapota, sapota, <clears throat> banana, banana. इस जो क्लाइमेक्टिक फ्रूट है उनके अंतर्गत हमने jackfruit, apple, apricot, almond, apricot sorry almond नहीं, गुआवा, मैंगो, फिग, सेपोटा और बनाना को रखा है। या इसके जो एग्जाम्पल हैं वो हैं jackfruit, apple, apricot, guava, mango, fig, sapota और बनाना। इनको याद करने का एक शॉर्ट ट्रिक है, <clears throat> वो ऐसे है, एक लड़का है जो क्या है, दो लड़कियां उसके सामने खड़ी हुई हैं। एक बहुत ही सुंदर लड़की है जिसका नाम है अर्पणा और एक है सपना। जो अब अर्पणा है वो बहुत ही सुंदर लड़की थी जिसे वो क्या है देख रहा था। फिर अर्पणा चली गई, उसके बाद उसने क्या है फिर सपना को देखना क्या है प्रारंभ किया। इससे पहले किसको देख रहा था वो, अर्पणा को देख रहा था। तो इस आधार पर एक ट्रिक है, वो है जैसे ही, जैसे ही, जैसे ही, जैसे यानी कि जैक फ्रूट, जैसे ही अपर्णा, अपर्णा, अपर्णा यानी कि एप्पल और एप्रिकोट, जैसे ही अपर्णा गई, गई, गई यानी कि गवावा, जैसे ही अपर्णा गई मंजीत, मंजीत, मंजीत यानी कि मैंगो, मंजीत ने फिर से, फिर से, फिर से यानी कि फिग, फिर से सपना, सपना यानी कि सेपोटा, सपना को, सपना को प्यार। हमने क्या कहा था, जहाँ भी प्यार शब्द आए वहाँ पर तीन फल होंगे, तीन फल लिए जाएंगे, तो वो हैं पियर, पीच और प्लम। इन्हें भी क्या है, ये भी इसके एग्जाम्पल हैं, पियर, पीच, प्लम। सपना को प्यार भरी, भरी यानी कि बनाना, भरी नज़रों से नज़रों से। जैसे ही अपर्णा गई, मंजीत ने फिर से सपना को प्यार भरी नज़रों से देखा। इसका जो ट्रिक है वो क्या है, बहुत ही शॉर्ट ट्रिक के रूप में है, जिससे आप इन फलों को आसानी से याद कर सकते हैं। जैसे ही यानी कि जैक फ्रूट, अपर्णा यानी कि एप्पल और एप्रिकोट, और गई गई यानी कि गवावा, और मंजीत ने मंजीत यानी कि मैंगो, और फिर से यानी कि फिग, और सपना को यानी कि सेपोटा, और प्यार प्यार यानी कि हमने बताया था जहाँ भी प्यार शब्द आए वहाँ पर हमें तीन फलों को लेना है। इससे पहले हमने चार फलों को लिया था, उसमें चार फल ही हैं, इसमें केवल हमारे तीन फल हैं, तो वो हैं पियर, पीच, प्लम, और फिर है भरी नज़रों से देखा, तो भरी यानी कि बनाना। अब इसे हम क्या है आसानी से याद कर सकते हैं। फिर इसका जो दूसरा टाइप है वो है, दूसरा टाइप है वो है non climacteric fruit, non climacteric fruit यानी कि अजलवायुवीय फल। हिंदी में बोले तो अजलवायवीय, अजलवायुवीय फल। नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट्स क्या होते हैं? ऐसे फल वृक्ष जो विकसित अवस्था में तोड़ने पर स्वतः नहीं पकते हैं बल्कि सूख जाते हैं। यानी कि हम इन फलों को तोड़ लेते हैं, विकसित अवस्था में तोड़ लेते हैं और कुछ समय के लिए इन्हें क्या है हम पकने के लिए रख देते हैं, तो ये पकने की बजाय क्या है सूख जाते हैं, पकते नहीं हैं। तो ऐसे फल वृक्षों को हम क्या नॉन क्लाइमेक्टिक फ्रूट के अंतर्गत रखते हैं। तो इसमें जो फल हैं वो हैं, इसके अंतर्गत जो फल हैं वो हैं बेर, बेर, एप्पल, आंवला, बेर, एप्पल, आंवला, लाइम, लाइम, लेमन, लीची, लाइम, लेमन, लीची, strawberry, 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 plate, date palm, Date palm, pineapple, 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 pomegranate, pomegranate, pineapple, pomegranate, date palm, date palm, cherry, cherry और कोकोनट। इनको याद करने का एक शॉर्ट ट्रिक है जो है कि फुटबॉल, फुटबॉल ट्रिक है। ट्रिक कुछ इस प्रकार से है, football, football played, sorry, football played, played PPDC, football played at, football played at PPDC, PPDC ground, PPDC ground. यानी कि इसका जो हिंदी मीनिंग है वो है पीपीडीसी मैदान में फुटबॉल खेला गया। हमें केवल इसके इंग्लिश मीनिंग से ही मतलब है, ना कि हिंदी से। तो जो football played at PPDC ground है उससे इस ट्रैक को क्या है, ये एक शॉर्ट ट्रैक है जो इन फलों को पूरा करती है याद करने के लिए। तो वो है फुटबॉल। फुट को क्या है, हम यहाँ पर नहीं लेंगे बल्कि वाल को लेंगे। वाल सॉरी बी, वी फोर हो जाएगा बेर और ए फोर हो जाएगा आंवला। आंवला, एप्पल नहीं आएगा यहाँ पर, आंवला है, आंवला। ए फोर आंवला, ए फोर आंवला, बाल, एल फोर लाइम, फिर एल फोर लेमन, फिर एक और एल यहाँ पर लेंगे। यहाँ पर बाल में दो एल होते हैं पर हम यहाँ पर तीन एल लेंगे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी फोर बेर, ए फोर आंवला, आंवला और एप्पल भी यहाँ पर है, सॉरी एप्पल है यहाँ पर, apple, lychee, lime, lemon, at, at यानी स्ट्रॉबेरी। एट के बाद फिर है पीपीडीसी, पीपी यानी कि पाइनएप्पल, फिर pomegranate, D for date palm, C for cherry और कोकोनट। सॉरी क्या हो गया, इसका जो ट्रैक है वो हमने बताया कि football played at PPDC ground, यानी कि फुटबॉल है जो वो पीपीडीसी ग्राउंड पर खेला गया। पीपीडीसी एक सेंटर है जो आगरा में है।
क्या है, एक सेंटर है जो आगरा में है, वहाँ पर क्या एक फुटबॉल प्लेयर, फुटबॉल क्या है खेला गया। तो उससे हमने एक ट्रैक बनाया है जो है कि बी यानी कि फुटबॉल का क्या है, फुट हटाने के बाद फिर जो बाल बचता है, बाल में हम यहाँ पर तीन एल को लेंगे, ना कि दो एल को लेंगे। तो यहाँ पर तीन एल को लेंगे तो बी फोर हो जाएगा बेर, ए फोर हो जाएगा आंवला और एप्पल, एल फोर हो जाएगा लाइम, फिर दूसरा जो एल है उसका हो जाएगा लेमन, और जो तीसरा एल है उसका हो जाएगा लीची, और फिर एट, एट यानी कि स्ट्रॉबेरी, फिर पी फोर हो जाएगा पाइनएप्पल, फिर दूसरा पी फोर हो जाएगा पोमग्रेनेट, और डी फोर हो जाएगा डेट पाम, और सी फोर हो जाएगा चेरी और कोकोनट। क्या हो जाएगा, चेरी और कोकोनट। और फिर क्या है, ग्राउंड, फिर है ग्राउंड, ग्राउंड में जी आर, जी आर यानी कि ग्रेप्स, तो ग्रेप्स को भी क्या है इसमें शामिल किया गया है। तो इस प्रकार से क्या हो जाएंगे, क्या कौन कौन से फल हैं, बेर, एप्पल, आंवला, लेमन। बेर को बेर कहा जाता है, एप्पल को सेब, आंवला को आंवला, लाइम, लेमन और लीची, ये क्या है, सॉरी लाइम और लेमन न्यू वर्गीय फलों के अंतर्गत आ जाएंगे। लीची लीची है, स्ट्रॉबेरी को स्ट्रॉबेरी कहते हैं, पाइनएप्पल को अनानास, पोमग्रेनेट को अनार और डेट पाम को खजूर कहा जाता है, और चेरी, चेरी, चेरी को हिंदी में चेरी कहा जाता है, और कोकोनट, कोकोनट और फिर है ग्रेप्स यानी कि अंगूर। इनको हमने हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखा है। जिन्हें हिंदी में लिखना है वो हिंदी में लिख सकते हैं और जिन्हें अंग्रेजी में लिखना है वो अंग्रेजी में लिख सकते हैं। यहाँ पर सॉरी कोकोनट नहीं है, यहाँ पर कैशू नट है, cashew nut, cashew nut, C A S H E W N U T, cashew nut. C के अंतर्गत कौन दो फलों को रखा गया, चेरी और कैशू नट। अब हम इन्हें क्या है आसानी से याद कर सकते हैं। जो Classification है वो है खाद्य भाग के आधार पर फलों का वर्गीकरण। Classification, classification based on edible part of, edible part of fruit. क्या है खाद्य भाग के आधार पर फलों का वर्गीकरण। तो पहले तो ये जान लेते हैं खाद्य भाग होता क्या है, edible part. Edible part मान लीजिए हमने आम खाया तो आम का कौन सा पार्ट खाते हैं हम, क्या गूदा खाते हैं। अब गूदे का निर्माण फ्लावर के किस पार्ट से होता है, गूदे का निर्माण फ्लावर के जिस पार्ट से होता है उसे क्या एडिबल पार्ट कहा जाता है। अब हम इसके जो फर्स्ट टाइप है वो इसके फर्स्ट टाइप की बात कर लें तो इसका फर्स्ट टाइप है, अ, नंबर एक मीजोकार्प, मीजोकार्प एंड एपिकार्प।
and epicarp. अब मीजोकार्प क्या है और एपिकार्प क्या है, इसी तरह से आगे और शब्द आएंगे जैसे एंडोकार्प, पेरिकार्प और ब्रैक्ट और पेरियंथ। इनको जब तक हम नहीं समझेंगे तब तक हमें क्या है Classification समझ में नहीं आएगा। तो इनके लिए समझने के लिए हम एक स्ट्रक्चर यानी कि डायग्राम की सहायता लेंगे, जो आपके सामने क्या है, जो स्ट्रक्चर है वो क्या एप्पल का स्ट्रक्चर है। उसमें जो अंदर वाला जो पोर्शन दिख रहा है आपको सीड, वो क्या है, जो अंदर वाइट कलर का है वो है सीड। सीड के ऊपर एक लेयर चढ़ी हुई है, उसे क्या एंडोकार्प कहा जाता है। एंडोकार्प और एपिकार्प के मध्य एक क्रीमी कलर का जो पोर्शन दिख रहा है सेंटर में, वो क्या कहलाता है अपना मीजोकार्प यानी कि मध्य फलभित्ति कहलाता है। और मध्य फलभित्ति के बाहरी जो लेयर है उसे क्या कहते हैं हम एपिकार्प यानी कि बाह्य फलभित्ति। वो जो मीजोकार्प, एंडोकार्प और एपिकार्प मिलकर अपने क्या क्या निर्माण करते हैं, पेरिकार्प का निर्माण करते हैं यानी कि फल भित्ति का निर्माण करते हैं। तो हमने यहाँ पर क्या क्या समझा, एंडोकार्प क्या है। एंडोकार्प बीज को कवरिंग का कार्य करता है, जिससे बीज का क्या है सेफ रहता है, तो वो क्या कहलाता है अपना एंडोकार्प कहलाता है। फिर मीजोकार्प है जो क्या है वो सेंटर वाला जो पार्ट होता है उसे क्या मीजोकार्प कहा जाता है। और जो बाह्य जो कवच होता है उसे क्या कहते हैं अपन एपिकार्प कहते हैं। और जो मीजोकार्प, एंडोकार्प और पेरिकार्प सॉरी एपिकार्प से मिलकर बना होता है उसे क्या कहते हैं हम पेरिकार्प कहते हैं। अब वह कौन कौन से फल हैं जिनका हम मीजोकार्प और एपिकार्प खाते हैं, इनको क्या है हम और नेक्स्ट क्लास में थोड़ा डिटेल से जानेंगे कि मीजोकार्प क्या है, एपिकार्प क्या है। तो हम जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें फ्लावर्स के अलग अलग पार्ट और फ्रूट के अलग पार्ट और साथ ही साथ सीड के अलग अलग पार्ट के बारे में डिस्कस करेंगे। अभी के लिए हमने मीजोकार्प, एपिकार्प और एंडोकार्प और पेरिकार्प को समझ लिया है। तो वो कौन से फल हैं जिनका हम मीजोकार्प और एपिकार्प खाते हैं, तो वो हैं olive, olive, peach, olive, peach, plum, persimmon, olive, peach, plum, persimmon, cherry, cherry, फालसा और जामुन। क्या है मीजोकार्प और एपिकार्प कौन कौन से फलों का खाते हैं हम, olive, peach, plum, persimmon, cherry, फालसा और जामुन। जामुन सभी लोगों ने देखा होगा। जामुन का क्या खाते हैं हम, ऊपरी जो लेयर होता है यानी कि एपिकार्प और जो अंदर सॉरी जो मध्य वाला पोर्शन होता है यानी कि मीजोकार्प, मीजोकार्प और एपिकार्प को खाते हैं। उसी प्रकार लीव सॉरी ओलिव और पीच, प्लम, परसिमोन का भी क्या हम मीजोकार्प और एपिकार्प खाते हैं। इसको याद करने का एक ट्रिक है, ओप्पो, अभी जो करंट में क्या है ओप्पो कैमरा है, उसका जो कैमरा होता है क्या वो सेल्फी के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है, इसलिए उसी बेस पर एक ट्रिक है Oppo camera, Oppo camera phone का जलवा, ओप्पो कैमरा फ़ोन का जलवा। तो ओ से क्या हो जाएगा ओलिव, पी से हो जाएगा पीच, और जो सेकंड पी है उससे हो जाएगा प्लम। अब ओप्पो में जनरली दो पी होती हैं, हम यहाँ पर तीन पी यूज करेंगे, जिससे क्या हो जाएगा पी फोर हो जाएगा परसीमोन, फिर कैमरा का लेंगे सी, सी से हो जाएगा चेरी, और फ़ोन का लेंगे पी एच, पी एच से हो जाएगा फालसा, फ़ोन का, का से हो जाएगा के ए, के से हो जाएगा करोंदा, करोंदा भी इसमें आएगा करोंदा, और जे से हो जाएगा जामुन, जलवा यानी कि जे, तो जे से हो जाएगा जामुन। तो इनको क्या है इस ट्रिक से हम याद कर सकते हैं। सेकंड जो इसका Classification है वो है मीजोकार्प। मीजोकार्प, अब मीजोकार्प क्या है? मीजोकार्प हमने समझा कि जो एपिकार्प और एंडोकार्प के जो मध्य वाला पोर्शन होता है वो क्या है, एप्पल में थोड़ा क्रीमी कलर का था, उसे क्या कहते हैं हम मीजोकार्प यानी कि मध्य फलभित्ति कहते हैं। तो मध्य फलभित्ति कौन कौन से फलों की खाई जाती है? तो वो है tamarind, tamarind, sapota, papaya, mango, mango, passion fruit, passion fruit और मुलबेरी, और मुलबेरी। क्या है मीजोकार्प कौन कौन से फलों का खाया जाता है? टेमारिंड, सेपोटा, पपाया, मैंगो और पैशन फ्रूट, मुलबेरी। <clears throat> क्या है आपने सभी ने मैंगो क्या है देखा होगा या मैंगो खाया होगा, तो क्या हम उसका छिलका अलग उतार देते हैं और जो बीच वाला जो गूदा वाला पोर्शन होता है उसे क्या हम खाने के लिए यूज करते हैं, यानी कि हम कौन सा यूज करते हैं, मध्य वाला पोर्शन यानी जो सेंटर वाला पोर्शन है वो हम खाने के लिए यूज करते हैं और गुठली और छिलके को क्या अलग उतार कर फेंक देते हैं। तो हमने कौन कौन से फलों का मीजोकार्प खाते हैं? इमली, सेपोटा यानी चीकू, पपाया पपीता, मैंगो आम, पैशन फ्रूट, मुलबेरी और शहद, मुलबेरी यानी कि शहतूत का क्या खाते हैं हम? मीजोकार्प खाते हैं। <clears throat> अब इसका जो थर्ड जो तीसरा Classification है वो है पेरिकार्प। तीसरा जो Classification है वो है पेरिकार्प।
पेरिकार्प। पेरिकार्प क्या होता है? पेरिकार्प हमने इससे पिछले, इससे इसी समय क्या है, हमने पेरिकार्प को समझा कि पेरिकार्प क्या होता है। पेरिकार्प, मीजोकार्प, एंडोकार्प और एपिकार्प मिलकर क्या कहलाते हैं? पेरिकार्प कहलाते हैं। यानी कि मध्य फलभित्ति, बाह्य फलभित्ति और अंतः फलभित्ति ही क्या कहलाती है? अपनी पेरिकार्प कहलाती है। अब जो पेरिकार्प है, पेरिकार्प के जो examples हैं वो हैं custard apple, custard apple, avocado, custard apple, avocado, बेर और डेट पाम, बेर और डेट पाम। क्या है पेरिकार्प के जो examples हैं, यानी जिन फलों का हम पेरिकार्प खाते हैं वो है कस्टर्ड एप्पल, एवोकाडो, बेर और डेट पाम। तो क्या है, इनको याद करने का एक सरल तरीका है, उनको हम इस ट्रिक से याद कर सकते हैं। केव डेट पाम, केव डेट पाम से हम इसको याद कर सकते हैं। जिससे सी फोर हो जाएगा क्या कस्टर्ड एप्पल, ए फोर हो जाएगा एवोकाडो, बी फोर हो जाएगा बेर और डेट पाम से हो जाएगा डेट पाम। इसको और सरल तरीके से यदि याद करना चाहें तो वो A B C D, A B C D करके भी इसे याद किया जा सकता है। अब इसका जो चौथा टाइप है वो है मीजोकार्प एंड एंडोकार्प। एंडोकार्प क्या है इसका चौथा टाइप? मीजोकार्प एंड एंडोकार्प, यानी कि वह कौन कौन से फल हैं जिनका हम मीजोकार्प यानी कि मध्य फलभित्ति और अंतः फलभित्ति क्या खाने के लिए यूज करते हैं। तो वो फल हैं एप्रिकोट, एप्रिकोट, बनाना और आंवला। क्या है, हम जो मीजोकार्प एंड एपिक एंडोकार्प है वो क्या है, एप्रिकोट, बनाना और आंवला का क्या मीजोकार्प और एंडोकार्प खाते हैं। बनाना को क्या खाते हैं, तब हम क्या करते हैं, उसके छिलके वाले जो पोर्शन है उसको छिलका क्या अलग कर देते हैं और जो मीजोकार्प और एंडोकार्प है उसको क्या हम खाते हैं। एंडोकार्प जो डॉट डॉट करके काले कलर का थोड़ा डॉट डॉट करके होता है वो क्या है अपना एंडोकार्प होता है। तो इस तरह से हम क्या बनाना एप्रिकोट का क्या खाते हैं, मीजोकार्प और एंडोकार्प। अब आंवले का क्या करते हैं, आंवले की बाहरी जो परत होती है उसे भी खाते हैं और साथ ही साथ मीजोकार्प को भी खाते हैं, लेकिन इसमें एंडोकार्प को नहीं खाया जाता। फिर भी इसे मीजोकार्प एंड एंडोकार्प में क्यों रखा गया है, क्योंकि यह बॉटनी में, यदि बॉटनी में बात करें तो बॉटनी में आंवले को मीजोकार्प और एंडोकार्प के अंतर्गत रखा गया है, इसलिए हमने यहाँ पर भी क्या मीजोकार्प और एंडोकार्प के अंतर्गत किसको, आंवले को रखा है। अब इसका जो पांचवा Classification है वो है फ्लैसी थैलेमस। फ्लैसी थैलेमस, फ्लैसी थैलेमस। अब थैलेमस क्या होता है? फ्लैसी हो गया मसल और थैलेमस क्या कहलाता है? तो थैलेमस को समझने के लिए हम एक स्ट्रक्चर, फ्लावर की स्ट्रक्चर को देखेंगे, जिससे हमें थैलेमस को क्या समझने में आसानी होगी। तो स्ट्रक्चर आपके सामने है। इन फ्लावर्स में डंठल लंबा होता है, उनमें जो फूला हुआ पोर्शन है, डंठल से जस्ट ऊपर जाए तो क्या दिखेगा? फूला हुआ पोर्शन, वो क्या कहलाएगा? थैलेमस कहलाता है। किन फलों में, किन फ्लावर्स में, जिन फ्लावर्स का डंठल छोटा होता है उनमें फूला हुआ पार्ट क्या कहलाता है? अपना थैलेमस कहलाता है। इसमें यदि यही डंठल क्या हो, लंबा हो, तब थैलेमस क्या कहलाता है? अपना रिसेप्टिकल कहलाता है। तो हमने थैलेमस को समझा और रिसेप्टिकल को समझा। तो अब जो थैलेम सॉरी फ्ले, फ्लैसी थैलेमस का जो एग्जाम्पल है वो है फिग। क्या है? फ्लैसी थैलेमस का एग्जाम्पल है फिग। अब इसका जो छठवां जो Classification है वो है कोटाइलडॉन्स। कोटाइलडॉन्स, कोटाइलडॉन्स क्या है? कोटाइलडॉन्स। आप लोगों ने मोनोकोटाइल, डाइकोटाइल यानी कि एक बीजपत्ती और द्विबीजपत्ती सुना है। तो क्या होता है, आपने मटर का पौधा देखा होगा, जो मटर का बीज होता है उस पर एक पतली लेयर चढ़ी होती है जिसे बीज चोल कहा जाता है। बीज चोल के अंदर जो मटर का बीज होता है वो दो पार्ट में डिवाइड रहता है, जिसे क्या कहते हैं अपन, कोटाइलडॉन्स कहते हैं। इसी प्रकार चने में भी होता है। तो कोटाइलडॉन्स के अंतर्गत जितने भी जितने भी क्या है अपने नट्स फ्रूट हैं वो सभी क्या है कोटाइलडॉन्स के अंतर्गत आ जाएंगे। All nuts fruit, all nuts fruit केवल कोकोनट को छोड़कर। क्या है, कोकोनट इसमें नहीं आता। कोकोनट क्या है, एक एंडोकार्प है, तो उस क्या है कोकोनट को एंडोकार्प में रखा गया है। और जितने भी अपने नट्स फ्रूट हैं उन्हें क्या कोटाइलडॉन्स के अंतर्गत रखा गया है। जैसे वालनट, वालनट हुआ अपना, वालनट और chestnut, chestnut, pecan nut, pecan nut, pistachio nut, pistachio nut, almond, almond. क्या है जो कोटाइलडॉन्स के अंतर्गत जो फ्रूट्स आते हैं वो हैं walnut, chestnut, pistachio nut, cashew nut, sorry cashew nut भी इसमें आ जाएगा, कैशू नट, कैशू नट। क्या है कोटाइलडॉन्स के अंतर्गत ऑल नट्स फ्रूट आते हैं केवल कोकोनट को छोड़कर। सातवां जो Classification है वो है fleshy receptacle, fleshy Receptacle, fleshy receptacle क्या है? जो सातवां जो टाइप है वो है फ्लैशी रिसेप्टिकल। अब रिसेप्टिकल क्या होता है? हमने अभी अभी बताया कि रिसेप्टिकल जिन फ्लावर्स का डंठल यानी कि जिन फ्लावर्स का पेडंकल लंबा होता है उनमें थैलेमस ही क्या कहलाता है? अपना रिसेप्टिकल कहलाता है। तो फ्लैशी रिसेप्टिकल का जो एग्जाम्पल है वो है फिग। क्या है? फिग। सॉरी, इससे पहले हमने क्या फ्लैशी थैलेमस में क्या लिखवा दिया? फिग लिखवा दिया। उसका फ्लैशी थैलेमस का फिग नहीं है। पांचवा जो हमने टाइप लिखवाया था, पांचवा टाइप है फ्लैशी थैलेमस, उसका फ्लैशी थैलेमस का फिग नहीं है, तो हम यहाँ पर लिखवा दे रहे हैं उसे fleshy thalamus. Fleshy thalamus, fleshy thalamus क्या है? थैलेमस को हमने समझ लिया, रिसेप्टिकल को भी समझ लिया। तो फ्लैशी थैलेमस के जो एग्जाम्पल हैं इसमें क्या ऑल टेम्परेट फ्रूट आ जाएंगे अपने, all temperate fruit, all temperate fruit क्या आ जाएंगे अपनी? ऑल टेम्परेट फ्रूट हैं वो क्या है? फ्लैशी थैलेमस के अंतर्गत आते हैं। जैसे अपने apple, apple quince, apple quince, loquat और एप्पल क्विंस लोकाट और स्ट्रॉबेरी, स्ट्रॉबेरी और पियर। जो पल एप्पल लोकाट क्विंस और पियर ही हैं, पियर हैं वो क्या है? एक रोजेसी फैमिली के अंतर्गत एक सब फैमिली आती है पोमेडी। क्या आती है? पोमेडी। तो उसके अंतर्गत क्या है? ये फल आते हैं एप्पल, लोकाट, क्विंस और पियर। यदि पोमेडी को क्या ब्रेक किया जाए तो क्या निकलता है? पोम। तो क्या है इनका जो टाइप ऑफ फ्रूट हो गया, क्या हो गया वो? पोम। कौन से प्रकार के फल हैं ये? पोम प्रकार के फल हैं। यदि इनके क्रोमोसोम नंबर की बात की जाए तो चारों के चारों के क्रोमोसोम, क्रोमोसोम नंबर होते हैं वो कितने होते हैं? थर्टी फोर। अब इनके निर्माण की बात की जाए कि इन फलों का निर्माण कैसे होता है। इन फलों का निर्माण फ्लावर्स के ओवरी के अतिरिक्त जो फ्लावर्स के अन्य पार्ट होते हैं उनसे इन फलों का निर्माण होता है। यानी कि जिन फलों का निर्माण, अब जिन फलों का निर्माण ओवरी के अतिरिक्त फ्लावर्स के अन्य पार्ट से होता है उन्हें क्या असत्य फल कहते हैं, और जिन फलों का निर्माण ओवरी से होता है उन्हें सत्य फल कहा जाता है। ओवरी से इन फलों का, ओवरी के अतिरिक्त इन फलों का निर्माण हुआ है फ्लावर्स के पार्टों से, तो उसे क्या कहेंगे? फॉल्स फ्रूट। क्या कहेंगे? False fruit.
तो ये कौन क्या क्या है, ये एक तो क्या है, ये पोम प्रकार के फल हैं और ये चारों के चार क्या हैं, फॉल्स फ्रूट हैं। एप्पल, लोकाट, क्विंस और पियर चारों के चारों क्या हैं, फॉल्स फ्रूट हैं, पोम प्रकार का फल है और चारों के क्रोमोसोम नंबर भी है क्या एक समान है, थर्टी फोर होते हैं। स्ट्रॉबेरी एक अलग से है जो कि ये भी क्या है, फ्लैसी थैलेमस के अंतर्गत आता है। वहाँ पर गलत हो गया था इससे पिछले, अभी हमने यहाँ पर इसे सॉरी ये हो गया छठा और अब ये हो जाएगा अपना सातवां। फिर जो आठवां जो टाइप है वो है क्या, प्लेसेंटा। प्लेसेंटा क्या है, प्लेसेंटा। अब प्लेसेंटा क्या होता है, प्लेसेंटा को समझने के लिए हम एक स्ट्रक्चर की सहायता लेंगे। जो आपके सामने जो स्ट्रक्चर है वो फ्लावर का स्ट्रक्चर है, जिसमें क्या आपको ओवरी नज़र आ रहा होगा। ओवरी के अंदर ओव्यूल दिख रहा होगा, तो ओव्यूल ओवरी से जिस पॉइंट बिंदु से जुड़ा रहता है उसे क्या कहते हैं अपन, प्लेसेंटा कहते हैं, प्लेसेंटा कहते हैं। प्लेसेंटा क्या है, ओवरी से क्या किसी टिश्यू द्वारा क्या ज्वाइंट रहता है तो उसे क्या प्लेसेंटा हेयर कहा जाता है। तो प्लेसेंटा क्या है, तो प्लेसेंटा का हमने अभी समझा, प्लेसेंटा ओव्यूल क्या ओवरी से किसी पॉइंट बिंदु से जुड़ा रहता है जिसे हम प्लेसेंटा कहते हैं। तो इसका जो एग्जाम्पल है वो है बील। क्या है इसका एग्जाम्पल, बील। अब जो नौवां जो टाइप है वो है क्या, succulent placenta. Succulent placenta, placenta. Succulent का अर्थ होता है सरस, यानी कि सरस प्लेसेंटा। जो सरस जो फल होते हैं यानी कि उनका प्लेसेंटा, कौन से फलों का प्ले सकुलेंट प्लेसेंटा खाते हैं अपन, तो वो है वुड एप्पल। क्या है, वुड एप्पल। वुड एप्पल का क्या खाते हैं हम, सकुलेंट प्लेसेंटा खाते हैं। और जो दसवां जो टाइप है वो है juicy, juicy placenta hair, juicy placenta hair. क्या है, जूसी प्लेसेंटा हेयर। दसवां जो टाइप है वो है जूसी प्लेसेंटा हेयर। हमने अभी बताया जूसी प्लेसेंटा हेयर क्या होता है। क्या है, जो ओवरी है, ओव्यूल जिस ओव्यूल ओवरी से जिस पॉइंट बिंदु से जुड़ा रहता है उसे प्लेसेंटा कहते हैं। और प्लेसेंटा जिस पॉइंट बिंदु से किसी ना किसी पॉइंट बिंदु से क्या जुड़ा रहता है उसे क्या हेयर कहा जाता है। वो किसी ना किसी टिश्यू से क्या ज्वाइंट रहता है जिसे प्लेसेंटा हेयर कहा जाता है। तो इसका जो एग्जाम्पल है सिट्रस स्पीसीज। क्या है, सिट्रस स्पीसीज। जितनी भी सिट्रस स्पीसीज के जो वर्ग के जो फल आते हैं वो क्या है, जूसी प्लेसेंटा हेयर के अंतर्गत आते हैं। फिर जो ग्यारहवां जो टाइप है वो है, ग्यारहवां टाइप क्या है, फ्लैसी, Fleshy peduncle, fleshy peduncle, fleshy peduncle, peduncle क्या होता है? जो फ्लावर्स में जो डंठल होता है वही क्या कहलाता है अपना? पेडंकल कहलाता है। तो फ्लैशी पेडंकल कौन से फलों का खाते हैं हम? तो वह केसू एप्पल। कौन से? केसू एप्पल का क्या खाते हैं अपन? फ्लैशी पेडंकल खाते हैं। फिर जो बारहवां जो टाइप है वो क्या है? Pericarp, pericarp and placenta, pericarp and placenta. क्या है? Pericarp and placenta. तो पेरिकार्प क्या है? अभी हमने बताया था कि पेरिकार्प मीजोकार्प, एंडोकार्प और एपिकार्प से मिलकर बना होता है, जिसे क्या कहा जाता है? पेरिकार्प। और प्लेसेंटा हमने समझे थे अभी कि प्लेसेंटा क्या होता है। ओवरी से ओव्यूल जिस पॉइंट बिंदु से जुड़ा रहता है उसे क्या कहते हैं? प्लेसेंटा कहते हैं। तो पेरिकार्प और प्लेसेंटा किन फलों का खाया जाता है? तो वह है ग्रेप्स। ग्रेप्स का क्या खाते हैं हम? प्लेसेंटा और पे, पेरिकार्प खाते हैं। फिर जो तेरहवा जो टाइप है वो है pericarp, pericarp and thalamus, pericarp and thalamus. तो पेरिकार्प और थैलेमस किन फलों का खाया जाता है? तो वो है गुआवा। गुआवा का क्या खाते हैं हम? पेरिकार्प और थैलेमस खाते हैं। फिर जो चौदहवा जो टाइप है वो क्या है? Juicy, juicy seed coat, juicy seed coat या जूसी एरल, जूसी एरल या जूसी कवरिंग, जूसी कवरिंग। क्या है? जूसी एयर सीड कोट या जूसी एरल या जूसी कवरिंग, किसी भी प्रकार से क्या ऑप्शन में ही आ सकते हैं। तो इनका जो एग्जाम्पल है वो है पोमग्रेनेट। क्या है? पोमग्रेनेट, पोमग्रेनेट। क्या है? जूसी सीड कोट आकर, सीड कोट भी क्या है ऑप्शन में आ सकता है, जूसी एरल भी आ सकता है और जूसी कवरिंग करके भी क्या ऑप्शन में आ सकता है। इसलिए हमें क्या लगाना है वहाँ पर? पोमग्रेनेट को ही लगाना है। फिर क्या है जो पंद्रहवा जो Classification है वो है अपना क्या? फ्लैसी एरल, फ्लैसी एरल या एरल। तो इसका जो एग्जाम्पल है वो है लीची। क्या है? लीची। क्या है अपना? लीची। फ्लैसी एरल या एरल का जो एग्जाम्पल है वो है लीची। अब जो सोलहवा जो टाइप है इसका वो है एंडोकार्प, क्या है? एंडोकार्प। एंडोकार्प क्या होता है? अभी हमने बताया था जो सीड को कवरिंग किए रहता है वो क्या कहलाता है अपना एंडोकार्प। इसका जो एग्जाम्पल है वो है कोकोनट। क्या है? कोकोनट। कोकोनट में जो पानी भरा रहता है वही जम जम कर क्या करता है, अपना एंडोकार्प का निर्माण करता है। और इसका जो सत्रहवां जो और आखिरी टाइप है वो है bract and perianth. Bract and perianth, perianth. तो ब्रेक्ट एंड पेरियंथ क्या है, अपने आप में एक बहुत ही बड़ा चैप्टर है, जिसे क्या है हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे जिसमें हम ब्रेक्ट और पेरियंथ और अपने एंडोकार्प, मीजोकार्प आदि के बारे में डिस्कस करेंगे। तो अभी के लिए हम केवल इनके examples को ही क्या समझ लेते हैं कि ब्रैक्ट एंड पेरियंथ के जो एग्जाम्पल हैं वो कौन-कौन से हैं। जैकफ्रूट, जैकफ्रूट और पाइनएप्पल, जैकफ्रूट और पाइनएप्पल। हमने खाद्य भाग के आधार पर जितने भी टाइप थे उन सभी को पढ़ लिया है। अब जो नेक्स्ट Classification है वो है Classification, Classification based on, based on type of fruit, types of fruit. क्या है? फलों के प्रकार के आधार पर वर्गीकरण। क्या है? फलों का फलों के प्रकार के आधार पर वर्गीकरण कि फल कौन-कौन से प्रकार के फल होते हैं, जैसे लोमेंटम हुआ, आपका पॉड पॉड हुआ, लेग्यूम आदि। तो इन्हीं के आधार पर हमने इनको क्या जो क्लासिफाइड किया है वो जो टाइप ऑफ फ्रूट है वो क्या है, तीन प्रकार से इनको वर्गीकृत किया गया है। पहला है एकल फ्रूट, एकल फल यानी कि सिंपल फ्रूट, सिंपल फ्रूट। और जो दूसरा टाइप है वो है अपना पुंज फल, पुंज फल यानी कि एग्रीगेट फ्रूट, एग्रीगेट फ्रूट। और जो तीसरा टाइप है वो है संग्रंथित फल, संग्रथित, संग्रथित फल यानी कि कंपोजिट, कंपोजिट या मल्टीपल, मल्टीपल फ्रूट क्या है? जो टाइप ऑफ फ्रूट के आधार पर फलों को तीन टाइप से वर्गीकृत किया गया है। नंबर फर्स्ट एकल फ्रूट, नंबर सेकंड पुंज फल और नंबर थ्री है जो वो कौन सा है? संग्रंथित फल। अब जो एकल फल है उनको दो टाइप में विभाजित किया गया है। नंबर एक सकुलेंट फ्रूट यानी कि सरस फल, सरस फल इसको क्या बोलते हैं? सकुलेंट फ्रूट, सकुलेंट फ्रूट। और दूसरा है अपना ड्राई फ्रूट यानी कि शुष्क फल, ड्राई फ्रूट यानी कि शुष्क फल, शुष्क फल। जो एकल फल है उनको दो टाइप से विभाजित किया गया है। नंबर एक सरल सरस फल और नंबर दो शुष्क फल। जो सरस फल है उनको क्या, उनको भी क्या कई टाइपों में विभाजित किया गया है। जैसे नंबर एक आपका सरस यानी कि बेरी, नंबर दो अस्थि फल, अस्थि, अस्थि फल यानी कि ड्रॉप, ड्रॉप या स्टोन, और नंबर तीसरा पीपो, पीपो यानी कि पीपो, और नंबर चार है सेबिया, क्या सेबिया यानी कि पोम, सेबिया पोम। और नंबर जो पाँच है वो है हेस्पेरिडियम, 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 हेस्पेरिडियम। और नंबर छः है Amphisarca, Amphisarca, A M P H I, Amphisarca. और नंबर सात है ब्लास्टा, क्या है? ब्लास्टा, ब्लास्टा क्या है? ब्लास्टा। जो सरस फल है उनको क्या, एक तो जो सरस फल है उनको हमने सरस यानी कि बेरी, अस्थि फल यानी कि ड्रॉप और पीपो, पोम, हेस्पेरिडियम, एम्फीसार्का और ब्लास्टा में क्या विभाजित किया गया है। और जो नंबर दूसरा है वो है ड्राई फ्रूट यानी कि शुष्क फल, इनको तीन टाइप से विभाजित किया गया है। नंबर एक अस्फोटी फल, अस्फोटी, अस्फोटी फल यानी कि इंडिजेंट फ्रूट, इंडिजेंट इंडिजेंट फ्रूट, अस्फोटी फल। और नंबर सेकंड विस्फोट स्फोटी फल, स्फोटी फल यानी कि डीजेंट फ्रूट, डीजेंट फ्रूट क्या होगा नंबर डीजेंट। और नंबर तीन है विदुर फल, विदुर फल यानी कि साइजोकार्प, साइजोकार्पिक फ्रूट क्या है? जो ड्र जो ड्राई फ्रूट होते हैं शुष्क फल, उनको हमने तीन टाइप से विभाजित किया गया है किया है। नंबर फर्स्ट अस्फोटी फल, नंबर सेकंड स्फोटी फल और नंबर तीन विदुर फल। जो स्फोटी अस्फोटी फल हैं उनको उनको भी कई टाइप से विभाजित किया गया है। नंबर एक जैसे कैरियोप्सिस, कैरियोप्सिस, कैरियोप्सिस। नंबर दो समारा फ्रूट, समारा फल, समारा फ्रूट। और नंबर दो एकीन फ्रूट, एकीन फल, एकीन फ्रूट, एकीन फ्रूट। नंबर चार सिप्सेला, सिप्सेला, सिप्सेला फ्रूट। और नंबर पाँच नट्स फ्रूट, नट्स फल, नट्स फ्रूट। क्या है अस्फोटी फल को कितने पांच भागों में विभाजित किया गया है? नंबर एक कैरियोप्सिस, नंबर दो समारा फल, नंबर तीन एकीन फ्रूट, नंबर चार सिप्सेला फ्रूट और नंबर पाँच है नट्स फ्रूट। और जो स्फोटी फल हैं उन्हें क्या है, उन्हें भी विभाजित किया गया है। नंबर फर्स्ट है आपका पो सॉरी पॉड या लेग्यूम फल, लेग्यूम फ्रूट, इसको क्या फली कहते हैं, फली। नंबर सेकंड है follicle, follicle, follicle fruit. Number तीन है कौन सा, सिलिकुआ, सिली सिलिकुआ, सिली सिलिकुआ। और नंबर चार सिलिकुला, सिलिकुला, सिलिकुला और नंबर पाँच है कैप्सूल, एक कैप्सूल। क्या है? अस्फुटी फल को भी कितने पांच भागों में विभाजित किया गया है। नंबर एक फॉलिकल, नंबर सेकंड है सिलिकुआ और नंबर तीन सिलिकुला, नंबर चार कैप्सूल और नंबर पाँच पॉड या लेग्यूम। जो विदुर फल हैं उन्हें भी क्या है पांच टाइप से विभाजित किया गया है। नंबर एक लोमेंटम, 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 लोमेंटम। नंबर दो है क्रीमोकार्प, क्रीमोकार्प और नंबर तीन है रेगमा, रेगमा फ्रूट और नंबर चार है कार्सेरोलस, कार्सेरोलस फ्रूट और नंबर पाँच है डबल समारा। क्या है? डबल समारा। क्या है जो विदुर फल है उन्हें भी कितने पांच टाइप से विभाजित किया गया है, लोमेंटम, क्रीमोकार्प, रेगमा, कार्सेरोलस और डबल समारा। हमने क्या है classification of type of fruit के टाइप ऑफ फ्रूट जो है वो कितने तीन टाइप से हैं, पुंज फल, एकल फल और संग्रंथित फल। संग्रंथित फल को भी क्या दो टाइप से विभाजित किया गया है। नंबर एक साइकोनस, साइकोनस और दूसरा है सोरोसिस, सोरोसिस। क्या संग्रथित फल के दो टाइप हैं, साइकोनस और सोरोसिस। पुंज फल के कोई टाइप नहीं है। और एकल फल में क्या है, एकल फल कितने टाइप का है, दो टाइप का। नंबर फर्स्ट सरल फल और नंबर सेकंड है ड्राई फल यानी कि शुष्क फल। जो सरल फल है उनको भी पांच भाग सॉरी सात भागों में विभाजित किया गया है। नंबर एक सरस यानी कि बेरी, नंबर दो ड्रॉप, नंबर तीन पीपो, नंबर चार पॉम, नंबर पाँच हेस्पेरिडियम, नंबर छः एम्फीसार्का और नंबर सात ब्लोस्टा। जो ड्राई फ्रूट हैं उन्हें भी क्या तीन टाइप से विभाजित किया गया है, अस्फुटी फल, स्फोटी फल और विदुर फल। जो स्फोटी फल अस्फुटी फल हैं उनको पांच टाइप से विभाजित किया गया है, कैरियोप्सिस, समारा फ्रूट और एकिन फ्रूट और साई सिप्सेला फ्रूट और नट्स फ्रूट। जो स्फोटी फल हैं उन्हें भी पांच टाइप से विभाजित किया गया है, पोड या लेग्यूम और फॉलिकल, सिलिकुआ, सिलिकुला और कैप्सूल। और जो विदुर फल हैं उन्हें भी पांच टाइप से लोमेंटम, क्रीमोकार्प, रेगमा, कार्सेरोलस और डबल समारा। हमने फलों के प्रकार में जितने टाइप थे उन सभी को हमने आज समझ लिया है। अब हम इससे आगे जो अगली वीडियो है उसमें संग्रंथित फल, एकल फल, पुंज फल क्या है उन सभी को डिटेल से जानेंगे।
आज के लिए बस इतना ही। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और ऑल के ऑप्शन को सिलेक्ट करें ताकि जब भी कोई हम नया वीडियो लाएं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए, जिससे आप उस वीडियो का लाभ उठा सकें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।